Hello friends, welcome back to the channel puspa vlogs. और सफाई का काम चालू है, तो आज नंबर है bathroom क्लीन करने का। तो पैरों में पहले स्लीपर वगैरह पहन लीजिए आराम से, क्योंकि आज मैं जो सॉल्यूशन यूज कर रही हूँ वो थोड़ा सा केमिकल वाला है। तो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगी कि मैं क्या इस्तेमाल करूंगी आज bathroom को साफ़ करने के लिए। ऐसे तो bathroom को डेली साफ़ करती हूँ, लेकिन आज कुछ नया केमिकल वाला कुछ लेके आई हूँ <laughs> तो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और एक दो बार मैंने पहले उसको यूज कर लिया है, तभी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत अच्छा इफ़ेक्टिव है, तो आप लोग ज़रूर से उसको ट्राई कीजिए और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, तभी कमेंट करिएगा फ्रेंड्स। फुल वॉच करना ज़रूरी होता है, कम से कम आप तीन मिनट ज़रूर वॉच कीजिए वीडियो को। तो पहले मैं झाड़ू से सभी जाले वगैरह साफ़ कर लेती हूँ और ये सब साफ़ करने के बाद झाड़ू से मैं अब पूरे टाइल्स में वॉल पे पानी डाल रही हूँ अच्छे से, ताकि वो थोड़ा सा गीला हो जाए। और आगे आप ज़रूर देखिएगा कि मैं क्या चीज़ लेके आई हूँ मार्केट से। तो मैं पहले ग्लव्स पहन लेती हूँ। तो ये पहले मैं ये पतले वाला जो प्लास्टिक का ग्लव्स आता है यूज एंड थ्रो, तो पहले मैंने उसको डाल लिया और ऊपर से ये ग्लव्स डाल रही हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा पानी चला जाता है। तो ये है रॉब का, ये किसी भी हार्डवेयर शॉप पे आपको ईजिली मिल जाएगा, तो आप ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा। तो इससे टाइल्स बहुत अच्छा साफ़ हो जाता है। बहुत दिन की जैसे गंदगी जमा है और पानी का हार्ड वाटर का स्टेन वगैरह जो पड़ जाते हैं, तो उससे ये अच्छा साफ़ हो जाता है। तो मैं पहले जैसे कि इसको रेशियो आपको रखना है, जैसे एक ढक्कन लिया तो पाँच ढक्कन करीबन आपको उसमें पानी डालना है और इस तरह से एक स्प्रे बोतल में भर के स्प्रे करना है वॉल पे। और इस टाइप का ब्रश मैंने लिया और उसमें जो स्टील का स्क्रबर आता है जो आप बर्तन क्लीन करने के लिए यूज करते हो, तो उसको लेना है और इसमें मैंने चिपका लिया है ताकि मुझे थोड़ा सा आसानी हो जाए इसको घिसने में। और इस तरह से इसको लगा के दस मिनट के लिए छोड़ना है। ये सॉल्यूशन को लगा के दस मिनट तक छोड़ देना है और फिर ब्रश से आपको रगड़ना है। और ये ब्रश मैं सिर्फ नल के लिए ही यूज करती हूँ, छोटा सा ब्रश है, जहाँ पे हाथ नहीं जा सकता है वहाँ बीच बीच में ये आराम से देखिए कैसे अंदर चला जाता है और साफ़ हो जाता है। ये नल के बीच में काफ़ी प्रॉब्लम आती है, तो इस ब्रश से भी नहीं आराम से हुआ तो मैं टूथब्रश ले रही हूँ। टूथब्रश से आराम से ये क्लीन हो रहा है। देखिए कैसा गंदगी है, तो ये धीरे धीरे साफ़ होता जा रहा है। और इस तरह से थोड़ा थोड़ा मैं सॉल्यूशन भी डालते जा रही हूँ।
और होममेड सॉल्यूशन से फ्रेंड्स उतना साफ़ तो नहीं हो पाता है, जैसे बहुत दिन का आपका पानी का स्टेन पड़ा हुआ या फिर दाग धब्बे हैं तो उसके लिए तो केमिकल यूज़ करना ही ज़रूरी होता है, नहीं तो आप नहीं चाहते हैं तो होममेड भी आप कर सकते हैं। लेकिन मेरा थोड़ा सा दाग धब्बा ज़्यादा हो गया था तो इसको मैं लेके आई हूँ और ये काफ़ी अच्छा है। तो लेकिन आप थोड़ा मास्क वगैरह भी इसको पहन लीजिए, क्योंकि ये थोड़ा सा केमिकल है तो छींटा आने का डर है तो थोड़ा इसके लिए मैंने दुपट्टा भी बाँध लिया है फेस पे, ताकि छींटे वगैरह फेस पे ना आ जाए। और स्लीपर और ये सब पहनना बहुत ज़रूरी है। और देखिए कितना गंदगी निकल रहा है। दस मिनट के बाद मैंने पूरे रगड़ के और पानी डाल रही हूँ धीरे धीरे और देखिए ये किस तरह से गंदगी निकलता जा रहा है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मैं रोज़ साफ़ करती हूँ bathroom, फिर भी देखिए ये केमिकल वाला डालने से कितने अच्छे से साफ़ हो रहा है। तो दस मिनट इसको छोड़ना है और इस तरह से ब्रश से रगड़ना है और पानी से ऐसे धो लेना है। तो ये bathroom तो छोटा है, बहुत बड़ा भी नहीं है। और इस तरह से देखिए ये टाइल्स वगैरह काफ़ी शाइनिंग आ गया है, आप देख सकते हैं। और मैं थोड़ा सा इसको घिस घिस के साफ़ कर रही हूँ, पानी देते जा रही हूँ और घिसते भी जा रही हूँ, थोड़ा कहीं पे दाग धब्बे हो तो वो छूट जाएगा। और नल को मैं एक कपड़े से थोड़ा सा साफ़ कर लेती हूँ। कपड़े से पोंछना भी ज़रूरी है, तभी ये अच्छे से साफ़ होगा, शाइनिंग आएगा इसमें। तो अब यहाँ पे मेरा हो चुका है क्लीन। तो ये देखिए, ये साबुन जो सोप वगैरह मैं रखती हूँ, यहाँ पे सोप रखने का है ये। तो इसमें कितना भी साफ़ करती हूँ, लेकिन ये साबुन का थोड़ा थोड़ा इसमें जम ही जाता है और फिर पानी का होल जो है सब बंद हो जाता है। तो ये ब्रश से मैं इसको साफ़ कर रही हूँ और ये ब्रश अलग है मेरा। नीचे का ब्रश अलग मैंने यूज़ किया था और ये मेरा ब्रश अलग है। और नल के लिए भी मैं अलग ब्रश यूज़ कर रही हूँ। तो अब मेरा सफ़ाई तो क्लीनिंग पूरा पानी से हो चुका है तो मैं अब कपड़े से टाइल्स को पोंछ रही हूँ अच्छे से, ताकि दाग धब्बे थोड़ा नहीं रहे। ऐसे गीला छोड़ दूँगी तो पूरे में थोड़ा सा स्पॉट्स वगैरह आ जाते हैं तो पोंछ लेना ही बेटर रहता है। और ये मेरा सावर रह गया था तो मैं एक टूथब्रश की हेल्प से इसको साफ़ कर रही हूँ। इसमें भी गंदगी जमा हो जाती है और टाइम नहीं मिलता है फ्रेंड्स डेली डेली ये सब साफ़ करने का। तो ये मेरा क्लीनिंग हो चुका है तो थोड़ा मैं अब सामान को अरेंज कर रही हूँ। और ये देखिए, ये पूरा ओडोनिल का पूरा डब्बा ही है तो मैं इसमें से एक एक करके निकाल के यूज़ करती हूँ। तो bathroom में ओडोनिल और या फिर रूम फ्रेशनर रखना ज़रूरी है।
देखिए ये एक एयर फ्रेशनर है तो मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ, इससे काफ़ी अच्छी खुशबू आती है। bathroom में कुछ भी आप इस टाइप का ज़रूर रखिएगा। और एक फ्लावर पॉट मैंने लगा दिया है तो इसका लुक bathroom का चेंज हो गया, थोड़ा सा अच्छा लगने लगा। बस अब ये सब पूरा साफ़ हो चुका है। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। और ऐसी ही वीडियो मैं लाती रहती हूँ जो अगर आपको हेल्पफुल लगे तो subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखिए ये अच्छे से पूरे मैं आपको दिखा रही हूँ bathroom, पूरा चमचमाता हुआ <laughs> दिख रहा है आपको। और ये एक वहाँ पे जो आप देख रहे हो छोटा सा एक ढक्कन जैसा, वो इंग्लिश टॉयलेट था। तो नए में मैंने बिना यूज किए उसको निकलवा दिया था, क्योंकि यहाँ पे नहाने का bathroom है तो मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, तो इसको नए में मैंने निकलवा दिया था। और दूसरा bathroom में भी टॉयलेट है तो इसकी ज़रूरत नहीं थी मुझे। तो आज का वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, subscribe.